दोस्तों, वैसे तो ऐसा बिरले ही आपने देखा होगा कि रैली कांग्रेस की हो और नारेबाजी जो है वो मोदी मोदी के लग रहे हो, या नारेबाजी जो है वो Rahul Gandhi की हो रही हो और रैली जो है प्रधानमंत्री मोदी या बीजेपी को, बीजेपी की हो, ऐसा बिरले देखा गया है दोस्तों। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो भी जाता है। अब कभी-कभी जो ऐसा हो जाता है, यही हो गया दोस्तों bharat jodo nayay yatra में। जी हाँ, Rahul Gandhi की bharat jodo nayay yatra MadhyaPradesh पहुंची हुई है। वहां से एक वीडियो सामने आया है, Video Viral हुआ है दोस्तों, और ये जो वीडियो है ये मध्य प्रदेश का ही बताया जा रहा है, Rahul Gandhi की bharat jodo nayay yatra का ही बताया जा रहा है। होता यह है कि bharat jodo nayay yatra में Rahul Gandhi जो अपना रोड शो निकाल रहे थे, रोड शो के दौरान कुछ लोग भारतीय जनता पार्टी के झंडे लिए जय श्री राम के नारे लगाने लग जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लग जा, लगाने लग जाते हैं, और फिर जो होता है वो सब सबके सब देखते रह गए दोस्तों। जो हुआ अद्भुत था। होता यह है कि इसके बाद ना सिर्फ Rahul Gandhi नीचे उतर जाते हैं, उन लोगों से मिलते हैं, बल्कि उसके बाद उन लोगों का भी प्यार Rahul Gandhi के लिए झलक उठता है। मैं आपको इस खबर में दिखाने वाली हूं कि वो वीडियो कौन सा है जिसका जिक्र हम कर रहे हैं, वो वीडियो जो वायरल हुआ है उसका जिक्र जो कर रहे हैं दोस्तों, वो वीडियो भी आपको दिखाएंगे इस खबर में। साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि पूरा मामला क्या है और वीडियो किस दावे के साथ शेयर किया जा रहा है। तो आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Kantap. दोस्तों, खबर बहुत दिलचस्प है, बहुत मतलब बहुत ज्यादा दिलचस्प दिलचस्प है। देखिए, आप जाना, जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि ऐसा अमूमन देखा गया है कि आ, रैली किसी और पार्टी की हो रही हो और नारेबाजी किसी और पार्टी के लग रहे हो या किसी और पार्टी के नेता के लग रहे हो, ऐसा देखा गया है। bharat jodo nayay yatra के दौरान Rahul Gandhi जब गुजर रहे थे तो सामने से भारतीय जनता पार्टी का झंडा लिए, हो सकता है वो भाजपा के ही कार्यकर्ता हो, जाहिर तौर पर भाजपा का झंडा लिए थे अपने हाथ में, मोदी मोदी के नारे लगा रहे थे। होता यह है कि जीतू पटवारी के साथ Rahul Gandhi उस जीप पर बैठे रहते हैं और जैसे वो देखते हैं कि सामने कुछ लोग मोदी मोदी के नारे लगा रहे हैं, Rahul Gandhi जब नीचे उनसे मिलने के लिए उतरते हैं तो जय श्री राम के नारे लगाने शुरू हो जाते हैं दोस्तों वो लोग। उसके बाद जब Rahul Gandhi उनसे हाथ मिलाते हैं तो ना सिर्फ भाजपा के नेता आगे बढ़ बढ़कर उनसे हाथ मिलाते हैं Rahul Gandhi से, बल्कि Rahul Gandhi ज़िंदाबाद के नारे भी लगने शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, मैं आपको बिना देर के वो वीडियो दिखाना चाहूंगी जो SOCIAL MEDIA पर धड़ाधड़ इस वक्त वायरल हो रहा है। ये वीडियो देखिए आप।
तो जैसा आपने वीडियो में देखा, वीडियो में साफ तौर पर नजर आ रहा है कि Rahul Gandhi, जी हाँ, जिस मोहब्बत की दुकान की बात Rahul Gandhi करते हैं, जो मोहब्बत की दुकान खोलने की बात Rahul Gandhi करते हैं, ऐसा लग रहा है कि भाजपा के गलियारों में भी मोहब्बत की दुकान खोल दी Rahul Gandhi ने। दोस्तों, Rahul Gandhi जैसे ही उतरते हैं जीप से नीचे और उन लोगों से हाथ मिलाने के लिए जाते हैं तो पहले तो मोदी मोदी के नारे लग रहे होते हैं, फिर अपने हाथ में झंडा लिए जय श्री राम के नारे लगाए जाने शुरू हो जाते हैं और उसके बाद Rahul Gandhi से हाथ मिलाते ही Rahul Gandhi ज़िंदाबाद के नारे भी शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, आप वो नारे Rahul Gandhi ज़िंदाबाद के नारे भाजपा के कार्यकर्ताओं ने लगाए या फिर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने लगाए, ये बात तो साफ उस वीडियो में नजर नहीं आ रही है, लेकिन मोदी मोदी के नारों के बाद जय श्री राम के नारे और जय श्री राम के नारे के बाद Rahul Gandhi ज़िंदाबाद के नारों से पूरी की पूरी सड़क गूंज उठती है। दोस्तों, यही होता है, देखिए अमूमन यही होता है। और शुरुआत में आ, शुरुआत से लेकर अब तक जो देखा जा रहा है, राहुल bharat jodo nayay yatra की शुरुआत जब से वो उन्होंने की है तब से लेकर अब तक जितने भी भारतीय जनता पार्टी के नेता उनके रास्ते में आए या उनके साथ हाथ मिलाने की कोशिश की या मान लीजिए उनके यात्रा में खलल डालने की कोशिश की, राहुल ने किसी को भी चोट नहीं पहुंचाई। राहुल ने किसी को ये नहीं कहा कि आप इन कार्यकर्ताओं को बीच रास्ते से हटाइए। Rahul Gandhi ने ये नहीं कहा कि आपको इन कार्यकर्ताओं को बीच में से हटाना चाहिए, साफ कीजिए इनको, दूसरी जगह भेजिए इनको, हमारी यात्रा निकल रही है, हम यहाँ से किसी को गुजरने नहीं देंगे। ना सिक्योरिटी गार्ड से कहा कि आप इनको पीछे की तरफ खदेड़िए, कुछ नहीं कहा उन्होंने। जब जब उनके सामने भाजपा के कार्यकर्ताओं ने इस तरीके से आके हंगामा खड़ा करने की कोशिश की, राहुल ने सिर्फ एक चीज की, या तो उनको फ्लाइंग किस दी या फिर उनसे हाथ मिलाने के लिए या तो बस से उतर गए या जीप से उतर गए। असम में भी यही हुआ था दोस्तों, आपको याद होगा असम का वो माहौल आपको याद होगा। असम में भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता Rahul Gandhi की बस के आगे हंगामा करना शुरू कर देते हैं। बस से उतरकर राहुल उनसे हाथ मिलाने के लिए जाते हैं। कुछ लोग ज्यादा अग्रेसिव हो जाते हैं तो राहुल भी उनके साथ अग्रेसिव हो जाते हैं, लेकिन ज्यादातर केसेस में देखा गया है कि जब जब ऐसा कुछ हुआ तो राहुल ने जो रिप्लाई है वो मोहब्बत से ही दिया। Rahul Gandhi हर चीज का जवाब मोहब्बत से ही दे रहे हैं। उन्होंने एक शुरुआत में भी कई दफा ये कहा कि भले ही हमें कोई कितनी ही नफरत से देखे, हमारे साथ कोई कितना ही नफरत से पेश आए, लेकिन हम मोहब्बत बांटने निकले हैं, हम मोहब्बत की दुकान खोलने के लिए निकले हैं, तो हम हर जगह मोहब्बत ही मोहब्बत फैलाएंगे। ये उन्होंने शुरुआत से लेकर अब तक कहा है और वो कुछ इसी अंदाज में नजर भी आ रहे हैं। देखिए दोस्तों, bharat jodo nayay yatra अभी इस वक्त मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के बाद वो अगले राज्य में एंटर करेगी।
मध्य प्रदेश में कुछ समय पहले तक कांग्रेस की सरकार भी रही है, फिर कम से कम ये दूसरा कार्यकाल चल रहा है। 2018 में अगर बात करेंगे तो तब से सरकार बदलने के बाद से सरकारें लगातार वहां पर बदलती चली जा रही है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी दो कार्यकाल से है वहां पर। तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस भी उसी लेवल पर है जिस लेवल पर भारतीय जनता पार्टी है। थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फासला है दोस्तों, जो कि जनता तय करती है। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस की अच्छी पकड़ है, कांग्रेस की अच्छी पकड़ राजस्थान में भी है। इसलिए अगर आप मध्य प्रदेश और राजस्थान में Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में आने वाले लोगों की तादाद देखेंगे तो आपको भारी तादाद नजर आएगी, लोगों की भारी तादाद उसमें नजर आएगी दोस्तों आपको, चाहे वो मध्य प्रदेश हो चाहे वो राजस्थान हो। राजस्थान में भी बीते दिनों भारत जोड़ो न्याय यात्रा थी और भारत जोड़ो न्याय यात्रा में वही सब कुछ देखने को मिला था जो कि अभी फिलहाल मध्य प्रदेश में देखने को मिल रहा है। मध्य प्रदेश में भी उतनी ही भारी तादाद में लोग आ रहे हैं, राजस्थान में भी उतनी भारी तादाद में लोग आ रहे हैं। रिकॉर्ड तो बिहार में टूटा, हालांकि बीते दिनों रिकॉर्ड बिहार में जब महारैली हुई तो उस, उसमें बुरी तरीके से दोस्तों रिकॉर्ड टूटा। आप उसको सबसे बड़ा रिकॉर्ड कह सकते हैं क्योंकि लाखों लाख की तादाद में गांधी मैदान के अंदर भी लोग थे और गांधी मैदान के बाहर भी लोग थे। वो तमाम लोग Rahul Gandhi को सुनने के लिए, तेजस्वी यादव को सुनने के लिए, लालू प्रसाद यादव को सुनने के लिए, अखिलेश यादव को सुनने के लिए, मल्लिकार्जुन खड़गे को सुनने के लिए पहुंचे थे। सोचिए, तो अगर यही जनाधार वोट में तब्दील हो जाता है दोस्तों, तो 2024 में इंडिया गठबंधन को हरा पाना मुश्किल हो जाएगा। हालांकि अभी फिलहाल स्थिति जो है डावाडोल है, इसको इनकार नहीं किया जा सकता है, क्योंकि मजबूती चाहिए होगी अगर आपको भाजपा से मुकाबला करना है, और वो मजबूती तभी हो पाएगी जब आप जिस इंडिया अलायंस को आगे बढ़ा रहे हैं उस इंडिया अलायंस के जरिए एकजुटता को प्रदर्शित आप करें। जितनी जैसे जैसे एकजुटता बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आप मार देते चले जाएंगे। जनता भी इसको एक्सेप्ट करती हुई नजर आ रही है। अब जिस वीडियो का जिक्र शुरुआत में मैंने किया दोस्तों, श्याम मीरा सिंह ने उस पर ट्वीट किया है, लिखते हैं कि कांग्रेस नेता Rahul Gandhi को भाजपा सपोर्टर्स ने रोका, पहले बोले मोदी मोदी, फिर बोले जय श्री राम, फिर बोले Rahul Gandhi जिंदाबाद। दो मिनट में मोदी भक्त से राहुल भक्त बन गए, ये सवाल इन्होंने पूछा था और ये वीडियो इस वक्त धड़ाधड़ SOCIAL MEDIA पर वायरल है। मैं तो आपसे इस पर राय जानना चाहूंगी दोस्तों कि भाजपा के कार्यकर्ताओं के दो मिनट में, जितने मिनट में मैगी जो है बन जाती है दोस्तों, दो मिनट में हृदय परिवर्तन को आप क्या कहना चाहेंगे? अपनी राय कमेंट करके हमारे सामने जरूर रखिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।